नमस्कार, मैं प्रीति मिश्रा आपका NEWS NATION में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। अरविंद केजरीवाल के हरम की अभी और कहानियां आनी शेष हैं। पिटाई हुई, यह तो अब हकीकत है, पर पिटाई हुई क्यों? स्वाति मालीवाल ने न किसी बयान, न किसी ट्वीट आदि या एफआईआर में यह बात बताई है। पीटा विभव ने यह बताया है एफआईआर में, पर अरविंद केजरीवाल के इशारे पर पिटाई हुई कि सुनीता केजरीवाल के इशारे पर? क्यों हुई? इस दोनों बिंदु पर खामोश हैं स्वाति मालीवाल। यह तो वही जाने। बार बार हिटमैन भी वह किसे कह रही हैं, बहुत साफ नहीं है। राजनीति में महिलाओं की यह करुण कथा कोई नई नहीं है, लेकिन आम आदमी पार्टी में नई है। अब तो आम आदमी पार्टी के संस्थापक सदस्य योगिता भवाना आज कह रही थी कि यह आम आदमी पार्टी नहीं, एंटी औरत पार्टी हो गई है। स्वाति मालीवाल भी आम आदमी पार्टी की संस्थापक सदस्य रही हैं। चलिए, इससे पहले हम आपको पूरी खबर बताएं, आपसे अनुरोध है कि हम देश हित में काम कर रहे हैं, इसलिए इस वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर करें। हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो आप हमें फोन पे, गूगल पे या पेटीएम के माध्यम से नीचे दिए गए नंबर पर सहायता राशि देकर हमें और हमारे चैनल को सशक्त बनाएं। चलिए अब आपको पूरी खबर की ओर ले चलते हैं। तो क्या शीश महल में सौतिया डाह में पिट गई या राज्यसभा सांसद स्वाति मालीवाल कि अपनी राज्यसभा सदस्यता बचाने की जिद में पिट गई स्वाति मालीवाल? कि कोई तीसरी कहानी है, तीसरा चौथा एंगल भी है इस पिटाई के पीछे? जो भी हो, अरविंद केजरीवाल का जेल से बाहर आना उनके लिए बहुत भारी पड़ गया है। अरविंद केजरीवाल ने स्वाति मालीवाल को पिटवाया है तो कोई नई बात नहीं है। अपने चीफ सेक्रेटरी को भी इसी शीश महल में वह पिटवा चुके हैं और उनका कुछ नहीं हुआ। चीफ सेक्रेटरी मतलब आईएएस ऑफिसर और दिल्ली प्रदेश सरकार का सबसे बड़ा अफसर, वह तो अभ्यस्त है। योगेंद्र कुमार, योगेंद्र यादव, प्रशांत भूषण, आनंद कुमार आदि पर वह बाउंसरों की ताकत आजमा चुके हैं। तो अगर अभिषेक मनु सिंघवी को राज्यसभा भेजने के लिए स्वाति मालीवाल की सदस्यता की बलि लेने के लिए पिटवा दिया है तो केजरीवाल के लिए यह सामान्य बात है। हाँ, अगर सुनीता केजरीवाल ने स्वाति मालीवाल की पिटवाई करवाई है तो यह कहानी बड़ी है। कोई औरत किसी औरत को एक ही वजह से पिटवा सकती है, वह है सौतिया डाह ही, कुछ और नहीं। फिर तो अरविंद केजरीवाल के हरम की और भी कहानियां आनी शेष हैं। अभी तो शुरुआत है। साढ़े चार घंटे दिल्ली पुलिस अगर स्वाति मालीवाल के घर रहकर लौटी है तो खाली हाथ तो नहीं आई। विभव कुमार के खिलाफ एफआईआर का कागज लेकर एफआईआर दर्ज कर दी है।
मेडिकल भी हो गया है, मजिस्ट्रेट के सामने बयान भी, शीश महल में पुलिस की पड़ताल भी, विभव ने भी एफआईआर की तहरीर दे दी है। पुलिस को जब स्वाति मालीवाल ने फोन कर बताया कि उन्होंने मुझे पिटवाया है, यह उन्होंने कौन है, अरविंद या सुनीता, इसका स्पष्टीकरण भी शेष है। वैसे भी स्वाति मालीवाल का ट्वीट बताता है कि स्वाति मालीवाल अभी बहुत संभल कर चल रही हैं। जो भी हो, अमरपटी अमरमणि त्रिपाठी की याद आ गई। अमरमणि त्रिपाठी मधुमिता शुक्ला को अपनी रखैल बनाए हुए, उसकी बहन को भी। लोग अभी तक यही जानते हैं कि अमरमणि त्रिपाठी ने मधुमिता की हत्या करवाई, पर सच यह है कि अमरमणि त्रिपाठी की पत्नी ने मधुमिता शुक्ला की हत्या करवाई थी। अमरमणि की पत्नी का नाम भी मधुमणि है। हुआ यह कि तमाम अबॉर्शन और एहतियात के बावजूद मधुमिता शुक्ला फिर गर्भवती हो गई थी और अब की बार वह गर्भ गिराने को तैयार नहीं थी। अमरमणि की रखैल बनकर रहने को अब और तैयार नहीं थी। पत्नी का हक मांग रही थी और संपत्ति में हिस्सा भी। यह बात अमरमणि की पत्नी तक पहुंची। जब पहुंची तो वह भड़क गई। अमरमणि के चेलों से कहकर अमरमणि की सहमति से हत्या करवा दी। बस सत्ता की सत्ता की सनक में सब कुछ खुल्लम खुल्ला करवा दिया। फिर हरिशंकर तिवारी ने तुरंत व्यूह रचना कर दी। राजेश पांडे जैसे ईमानदार और साहसी पुलिस अफसर के हाथ यह जांच आ गई। राजेश पांडे ने चूल से चूल मिलाकर कील काटा ऐसे दुरुस्त कर दिया कि पुलिस दस्तावेज में कोई भी छेड़छाड़ नहीं कर पाया। हरिशंकर तिवारी ने मधुमिता की बहन निधि शुक्ला के मार्फत सुप्रीम कोर्ट तक लड़ाई लड़वाई। अमरमणि त्रिपाठी और मधुमणि त्रिपाठी को आजीवन कारावास हो गया। बात अलग यह बात अलग है कि हरिशंकर तिवारी के निधन के बाद निधि को आर्थिक और मनोवैज्ञानिक मदद समाप्त हो गई। अमरमणि छूट गए। जेल से कुछ दिन के लिए ही सही छूट कर तो अरविंद केजरीवाल भी आए हैं। आए हैं तो शीश महल में सत्ता के लिए मुगलिया काल का सत्ता संघर्ष भी लेकर आए हैं। शीश महल यानी रंग महल की कहानियों का पिटारा लेकर आए हैं। सिर्फ भ्रष्टाचार की कालिख में ही नहीं, लंपटता की कालिख में भी सराबोर है। सत्ता जाने क्या क्या सुख, जाने क्या क्या कालिख लेकर सर्वदा उपस्थित रहती है। शूर्पणखा से राम की राम ही बच सकते हैं, हर कोई नहीं। अभी कुछ समय पहले ही क्लिपिंग्स में आतिशी मार्लेना अरविंद केजरीवाल के साथ जिस नजाकत और अंदाज में उपस्थित दिखती हैं, बार बार दिखती हैं, सबके लिए अचरज और रश्क का विषय होता है। उनका सौंदर्य दिखाने की ललक देखते बनता है, उनके लटके झटके भी। मार्लेना मतलब मार्क्स और लेनिन की मिली जुली रचना, इस पर राम भी नाम भी आतिशी। गौरतलब है कि आतिशी के माता पिता वामपंथी हैं, जाने विवाह भी किया है कि नहीं राम जाने। दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ाते रहे हैं। मार्लेना तक तो समझ में आता है, पर आतिशी ऐसे ही जैसे कुछ लोग अपनी बेटियों का नाम कामिनी रखते हैं। खैर, अब जेल से आने के बाद केजरीवाल दिल्ली में कनाट प्लेस के हनुमान मंदिर गए तो वामपंथियों की यह संतान आतिशी भी कदम ताल करती हुई हनुमान मंदिर गई। तो आतिशी के लिए सत्ता सुख ने वामपंथियों की थितिस धर्म अफीम की एक बात भुला दी गई। वैसे एक बात यह भी हुई कि जेल से वापस आने के बाद केजरीवाल के साथ आतिशी की वह अटक मटक देखने को नहीं मिली है। तो क्या सुनीता केजरीवाल इस पर भी केजरीवाल को टाइट कर दिया है? क्या पता। याद कीजिए, आतिशी के पहले कभी इस आतिशी की सज आतिशी आतिशी की धज में कभी स्वाति मालीवाल भी केजरीवाल के आगे पीछे उपस्थित रहती थी। यही लटके झटके और यही नाजो अदा अंदाज। तब के दिनों स्वाति मालीवाल को महिला आयोग का अध्यक्ष बनाया था केजरीवाल ने। लेडी सिंघम बना और बता रखा था कि केजरीवाल ने स्वाति स्वाति मालीवाल को। स्वाति मालीवाल के पति नवीन जयहिंद एक समय केजरीवाल के खास दोस्त हुआ करते थे। अब स्वाति का नवीन से तलाक हो चुका है, पर स्वाति के साथ शीश महल में पिटाई हुई तो वह खुलकर स्वाति के साथ खड़े हो गए। अच्छा, तो क्या केज अरविंद केजरीवाल जेल जाकर भी मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा इसलिए नहीं दिए कि उसके उत्तराधिकारी में कोई पेचोखम है? स्वाति मालीवाल भी मुख्यमंत्री के पद के दावेदार रही और आतिशी मार्लेना जिस तरह बन ठनकर अदाएं दिखाते हुए आतिशी मार्लेना अरविंद केजरीवाल के आगे पीछे वह मंडराती रह रहती और देखी जाती रही हैं, उसी को देखते हुए आतिशी को भी मुख्यमंत्री पद का हकदार माना जाने लगा था। पर हर कोई स्त्री लाख कुर्बानी दे दे, जयललिता और मायावती की किस्मत लेकर तो नहीं पैदा होती। आंध्र में लक्ष्मी पार्वती भी नेता बनी तो एन टी रामा राव की दूसरी पत्नी बनकर ही। अलग बात, रामा राव के दामाद चंद्रबाबू नायडू ने लक्ष्मी पार्वती को ऐसे ध्वस्त किया कि लोग अब उनका नाम भी भूल गए। याद कीजिए, एक समय कांति सिंह लालू यादव के आगे पीछे बनी रही थी, पर लालू पर बिहार की कमान उन्हें नहीं मिली, केंद्र में मंत्री बनकर ही समाप्त हो गई। अब तो लोग कांति सिंह को भूल ही गए हैं। मुलायम सिंह यादव के आगे पीछे डोलने वालियों की भी लंबी फौज रही है। जो भी हो, अरविंद केजरीवाल के हरम की अभी कहानियां, अभी और भी कहानियां आनी शेष हैं, अभी तो शुरुआत है। अक्सर दहाड़ने वाले अरविंद केजरीवाल बिहार की बोली में लखनऊ में क्यों नर्वस आ गए? हुआ यह कि लखनऊ में अखिलेश यादव के साथ साझा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अरविंद केजरीवाल से पत्रकारों ने उनके दिल्ली के शीश महल में राज्यसभा सदस्य स्वाति मालीवाल की पिटाई के बाबत सवाल पूछ लिया था। सवाल सुनते ही अरविंद केजरीवाल नर्वस आ गए, मतलब नर्वस हो गए, जैसे सांप सूंघ गया हो। एक चुप तो हजार चुप।
ऐसे जैसे कोई हत्यारी लग गई हो। अरविंद केजरीवाल की मुश्किल देखते हुए अरविंद अखिलेश यादव ने माइक संभाला, पर वह भी लड़बड़ाते रहे। फिर माइक संभाला संजय सिंह ने। संजय सिंह मणिपुर पहलवान आदि की भूल भुलैया में घूमते रहे। एक मिनट में ही अरविंद केजरीवाल उठ खड़े हुए। प्रेस कॉन्फ्रेंस खत्म। दिलचस्प यह है कि केजरीवाल अपने आरोपी पीए को विभव को लेकर लखनऊ आए थे। अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी, बाहर कार में विभव सिर झुकाए बैठा था। कार को आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता चारों तरफ से घेरे रहे ताकि मीडिया के हत्थे न चढ़ जाए। एयरपोर्ट पर भी विभव केजरीवाल के साथ फोटो में कैप्चर हो गया था। विभव को लखनऊ में केजरीवाल के साथ देखते ही स्वाति मालीवाल भड़क गई। उनके सब्र का बांध टूट गया। दिल्ली में स्वाति मालीवाल ने विभव के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवा दी है। अब केजरीवाल जरूर पछता रहे होंगे कि जेल से बाहर आए तो आए ही क्यों, क्या इसी नरफसाने के लिए? समझ नहीं आता कि अंबेडकर और भगत सिंह की फोटोओं के बीच बैठकर बयान न अरविंद केजरीवाल जारी कर रहे हैं न सुनीता। संजय सिंह ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर स्वाति मालीवाल के पक्ष में बात की और पिटाई की निंदा की, पर आतिशी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर स्वाति मालीवाल को साजिशकर्ता बताते हुए भाजपा का मोहरा बता दिया है। आम आदमी पार्टी के नेताओं ने स्वाति मालीवाल को गद्दार का सर्टिफिकेट देने की होड़ मची हुई है। इस पर कपिल मिश्रा का कहना है कि स्वाति मालीवाल ने भी अरविंद केजरीवाल को थप्पड़ मारा है। जो भी हो, अरविंद केजरीवाल कांग्रेस की संगत में हैं आजकल, और कांग्रेस में महिलाओं को इसी दिल्ली में तंदूर में जलाकर मार देने की पुरानी परिपाटी रही है। इसलिए इस पर पूरे, इस पूरे प्रसंग पर कांग्रेस सहित समूचा इंडिया गठबंधन सिरे से खामोश है। एक सवाल यह भी है कि विभव के पास आखिर कितने राज हैं अरविंद केजरीवाल के हरम के, जो अरविंद केजरीवाल विभव के आगे मुर्गा बने बैठे हैं। कुमार विश्वास का कहना है कि विभव केजरीवाल के डर्टी गेम का बड़ा राजदार भी है और केजरीवाल के डर्टी गेम का सरदार भी। औरंगजेब याद आता है। किस्सा है कि औरंगजेब की दो बहनें थीं, जहां आरा और रोशन आरा। औरंगजेब ने अपनी अकड़ के चलते इन दोनों बहनों की शादी नहीं की। बड़ी बहन चुपचाप अपने महल में नौ नौजवान रख लिए और अपनी यौन पिपासा शांत करने के लिए। बाद में छोटी बहन को जब पता चला तो वह भी बड़ी बहन को ब्लैकमेल कर इन नौजवानों की साझेदार बन गई। फिर दोनों बहनों में किसी बात पर अनबन हो गई तो इन नौ नौजवानों की खबर औरंगजेब तक पहुंची। औरंगजेब ने नौ नौजवानों की बेरहमी से कत्ल करवा दिया। अब हिटमैन के कत्ल अभी भी और भी बाकी हैं। कहानी तो खैर बहुत सारी है। कहा भी जा रहा है कि अब की दोनों यानी केजरी और केजरीवाल और विभव दोनों साथ साथ तिहाड़ जाएंगे।
सवाल एक यह भी है कि अरविंद केजरीवाल को जेल में से सरकार चलाने के लिए संविधान खामोश है। सुप्रीम कोर्ट ने अंतरिम जमानत की शर्त यह भी लगा रखी है कि मुख्यमंत्री ऑफ़िस नहीं जाएँगे, कोई फ़ाइल साइन नहीं करेंगे, पर विधानसभा बुला सकते हैं कि नहीं, सुप्रीम कोर्ट खामोश है। तो क्या केजरीवाल का विधानसभा बुलाकर चिर परिचित विष वमन कर सकते हैं, जैसा कि वह करते रहे हैं? विधानसभा में कहीं किसी बात पर कोई अदालत, कोई कानून कुछ नहीं कर सकता। इसीलिए राहुल गांधी संसद में बम फोड़ने की बात भी एक समय पूरी मूर्खता के साथ करते रहे थे। तानाशाह से निपटने के लिए केजरीवाल कुछ भी कर सकते हैं, बस एक धक्का और दो। आपसे अनुरोध है कि देश हित में इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, हमें अपनी राय जरूर दें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो आप हमें फ़ोन पे, गूगल पे या पेटीएम के माध्यम से नीचे दिए गए नंबर पर सहायता राशि देकर हमें और हमारे चैनल को सशक्त बनाएं। वीडियो के साथ अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।